जय हिंद दोस्तों, मैं Vijay Sir आप सभी को Vijay Deewana MATHEMATICS में स्वागत है। दोस्तों, आर्मी का जो पिछला बार Muzaffarpur में एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों, उस सभी क्वेश्चन को आज हम हल करवाएंगे। दोस्तों, आर्मी के एग्ज़ाम में जो भी प्रश्न पूछा जाता है प्रीवियस ईयर का रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। दोस्तों, जो भी एग्ज़ाम हुआ था Muzaffarpur में, उसमें से मैथ के क्वेश्चन जो पंद्रह को था उसको अभी हम हल करवाएंगे चुटकी में, बहुत आसान तरीके के साथ। दोस्तों, जो भी आर्मी के बुक है सभी बुक को इस यूट्यूब चैनल पे पढ़ाया जाएगा। जैसे दोस्तों, आर्मी का कोई भी बुक हो, सभी बुक को हल कराया जाएगा। मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सभी चीज़ों को हल करवाया जाएगा। इसलिए दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। दोस्तों, चैनल आपके अपने चैनल है Vijay Deewana MATHEMATICS. चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। ध्यान दीजिए दोस्तों, पहला नंबर क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन जो अभी दिखा रहे हैं आपको पीडीएफ में, वो क्वेश्चन सही से नहीं दिख रहा है, इस वजह से दोस्तों क्वेश्चन को हम कॉपी पर नोट कर लिए हैं और उसके बाद पढ़ा रहे हैं तो अच्छा से समझ में आएगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि अ और ब मिलकर किसी काम को चार दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि अ उसी काम को अकेला छः दिन में पूरा कर सकता है तो ब उसी काम को अकेला कितने दिन में पूरा कर सकता है। देखिए देखिए कितना आसान है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। कह रहा है क्या अ और ब मिलकर दोस्तों उस काम को चार दिन में करता है। उसके बाद क्या कहा दोस्तों, कहा क्या कि यदि अ उसी काम को अकेला छः दिन में करता है, अ उसी काम को अकेला छः दिन में करता है, तो दोस्तों पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, क्या ब उसी काम को अकेला कितने दिन में करेगा। दोस्तों ब का निकालना है, किसको निकालना है दोस्तों, ब को निकालना है। समझिए दोस्तों, अ और ब दिया है, दोनों का मिलाकर चार दिन में करता है। इसी दोनों में से एक का मान देकर और दूसरा पूछेगा। जब दो का मान दिया हो, इसी दो में से एक का मान दिया हो और दूसरा पूछे तो बस कुछ नहीं करना है, इस दोनों को गुना कर देंगे दोस्तों, तो चार गुने छः और दोनों का अंतर नीचे लिख देंगे छः माइनस चार कितना हो गया दोस्तों, गुना कीजिए छः गुने चार चौबीस हुआ, बटा दो काट दीजिए कितना आया बारह दिन। यानी दोस्तों इस काम को अगर ब करेगा तो कितना दिन में करेगा दोस्तों, बारह दिन में। समझे, अच्छा समझे ना दोस्तों, तो ध्यान दीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, क्या कह रहा है कि एक परीक्षा में चार सौ विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए और साठ प्रतिशत विद्यार्थी फेल हुए, तो परीक्षा में कुल कितने विद्यार्थी ने भाग लिया। ध्यान दीजिए दोस्तों, क्या कह रहा है कि चार सौ विद्यार्थी है जिसमें से साठ प्रतिशत विद्यार्थी फेल हो गया। अच्छा, कोई चीज़ दोस्तों परसेंटेज में अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, तो हंड्रेड परसेंट में से साठ परसेंट दोस्तों फेल हो गया, तो बताइए आप ही कि पास कितना परसेंट हुआ दोस्तों, चालीस परसेंट।
ध्यान दीजिए सवाल में एक निश्चित राशि दिया हुआ दोस्तों चार सौ, क्या दिया हुआ है चार सौ, विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, यहाँ उत्तीर्ण कितना हुआ चालीस परसेंट, तो पास बटा पास, उत्तीर्ण बटा उत्तीर्ण, जिसको निकालना है उसको गुना निकालना है दोस्तों। क्या ये कुल कितने विद्यार्थियों ने भाग लिया, तो टोटल विद्यार्थी अपने आप में कितना परसेंट होता है हंड्रेड परसेंट, इसलिए हंड्रेड से गुना, परसेंट से परसेंट कट गया, जीरो से जीरो कट गया, चार से कटेगा तो क्या बार में कटेगा दस बार में, दस गुने दोस्तों कीजिएगा सौ तो क्या आया एक हज़ार आया ना आंसर दोस्तों एक हज़ार। समझे ना दोस्तों अच्छा से सभी क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम का पूछा हुआ है दोस्तों, आपको हम जस्ट अभी क्वेश्चन दिखाए हैं, देखिए फिर से क्वेश्चन देखिए दोस्तों, है ना, सब एग्जाम का मुजफ्फरपुर का पिछले एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, है ना। चलिए ध्यान देंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, जो बहुत मस्त शानदार मज़ेदार क्वेश्चन है, जो मुजफ्फरपुर में आर्मी के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। ध्यान देंगे क्या कह रहा है, राम ने बैंक से पचास हज़ार रुपये दस परसेंट साधारण ब्याज के दर से लिए, तो दो वर्ष के बाद राम को बैंक को कितने रुपए लौटाने होंगे। दोस्तों पचास हज़ार बोला तो पचास हज़ार हम लिख लिए, कह रहा दस परसेंट साधारण ब्याज के दर से लिए तो दो वर्ष के लिए, तो दर कितना है दस परसेंट, समय कितना है दो वर्ष, तो दोनों गुना कर दीजिए तो दोस्तों दस परसेंट गुने दो तो कितना हो जाएगा बीस परसेंट। दोस्तों परसेंट हटाएंगे तो बटा में सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया दोस्तों, जीरो से जीरो कट गया, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, कई गो जीरो बच गया दोस्तों एक दो तीन गो, तीन गो दोस्तों सूद हो गया दो वर्ष में दस हज़ार रुपया, दस हज़ार रुपया दोस्तों सूद हो गया। ध्यान दीजिएगा बैंक से लिया था कितना पचास हज़ार रुपया, पचास हज़ार बैंक से लिया था, सूद हो गया दोस्तों कितना दस हज़ार रुपया। तो बताइए बैंक को आप टोटल कितना रुपया देगा साठ हज़ार रुपया। समझे, अच्छा से समझे ना दोस्तों, मस्त से समझे ना। ध्यान देंगे सेकेंड कंसेप्ट। देखिए दोस्तों एक फार्मूला होता है, आप जानते होंगे, साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट बराबर तो क्या होता है पी गुने आर गुने टी बट्टा हंड्रेड। दोस्तों ध्यान देंगे मूलधन कितना दिया हुआ है, ध्यान दीजिए दोस्तों मूलधन प्रश्न में दिया है पचास हज़ार, तो पचास हज़ार यहाँ लिख दिए, ठीक है दोस्तों। आर कितना दिया है प्रश्न में दो वर्ष, दो वर्ष दिया है, दो वर्ष टाइम दिया है दो वर्ष, आर कितना दिया है दोस्तों दस परसेंट, दस परसेंट दिया ना दोस्तों, देखिए दस परसेंट यहाँ लिख देते हैं दोस्तों, दस गुने दो बट्टा सौ, जीरो से जीरो, जीरो से दोस्तों जीरो, तो कितना बच गया दोस्तों पाँच दूनी दस, एक दो तीन। अब दोस्तों अभी बताइए दस हज़ार यहाँ भी सूद हो गया, अब दस हज़ार सूद हो गया, आप बैंक से लिए थे कितना दोस्तों पचास हज़ार, है ना। तो बताइए टोटल आप बैंक को कितना रिटर्न दीजिएगा, साठ हज़ार। तो ऐसे बनाएंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा दोस्तों, इसलिए डायरेक्ट हम बताएं आपको कि रेट दस परसेंट और टाइम को गुना करके टोटल इसमें डायरेक्ट गुना कर दीजिएगा तो सिंपल इंटरेस्ट निकल जाएगा, कितना सूद हुआ आपको सो निकल जाएगा, तो डायरेक्ट बना लीजिएगा, समझे दोस्तों। ध्यान देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, बहुत मस्त शानदार मज़ेदार क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। क्या कर रहा है, यदि मूलधन तीन हज़ार रुपया दर पाँच परसेंट वार्षिक और समय दो वर्ष हो तो साधारण ब्याज ज्ञात करें। जस्ट अभी पिछले क्वेश्चन में साधारण ब्याज ज्ञात किए थे तो दस हज़ार आया था, उसी तरह ज्ञात करेंगे दोस्तों। तीन हज़ार है तो तीन हज़ार लिख दिए हम, है ना। कह रहा है दोस्तों दर कितना पाँच परसेंट और समय कितना दो वर्ष, तो दोनों को गुना कर देंगे, पाँच दूनी दस, यहाँ पर दस परसेंट, परसेंट हटाएंगे तो बटा में सौ, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, यानी सूद कितना आया तीन सौ, कितना आया दोस्तों तीन सौ, जो ऑप्शन नंबर डी। समझे दोस्तों, अच्छा समझे ना, ध्यान देंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, जो बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है, जो Muzaffarpur में जो पिछला एग्जाम हुआ था उसमें दोस्तों मैथ का पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए क्या कह रहा है दोस्तों, किसी आयताकार पार्क की लंबाई सौ मीटर और चौड़ाई अस्सी मीटर है, उसके चारों ओर अंदर दस मीटर चौड़ा रास्ता है, तो रास्ते का क्षेत्रफल कितना होगा। दोस्तों कह रहा है क्या, समझिएगा दोस्तों कि सौ मीटर दोस्तों लंबाई है और अस्सी मीटर चौड़ाई है। दोस्तों कह रहा है उसके चारों ओर अंदर दस मीटर रास्ता है दोस्तों, दस मीटर रास्ता है, समझिएगा दोस्तों, ये दस मीटर रास्ता है चौड़ाई और दस मीटर रास्ता है, यहाँ भी चौड़ाई लंबाई टोटल कितने दोस्तों दस दस मीटर रास्ता है। आप एक चीज़ बताइएगा दोस्तों, टोटल लंबाई यहाँ से यहाँ दस, यहाँ से यहाँ दस, ठीक है, तो दस दस बीस, और टोटल लंबाई कितना है सौ, तो सौ में से बीस गया तो यहाँ अस्सी, यानी इसका लंबाई अस्सी। देखिए यहाँ दस, यहाँ दस, बीस, टोटल अस्सी में से बीस गया तो साठ, है ना दोस्तों। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए, प्रश्न में क्या पूछ रहा है दोस्तों, रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करें, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, है ना। तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कर रहे हैं तो पूरे वाला का क्षेत्रफल में से भीतर वाला का क्षेत्रफल घटा देंगे दोस्तों, तो क्या हो जाएगा एल गुने बी, यानी लंबाई गुने चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई दोस्तों। तो पूरे का क्षेत्रफल निकालिए, बड़का एल गुने बड़का बी, यानी पूरा बड़का का क्षेत्रफल में से छोटका का क्षेत्रफल घटा देंगे, एल गुने बी, एल गुने दोस्तों बी यानी छोटे वाला का, बड़े वाला का लंबाई कितना है दोस्तों सौ गुने बी कितना है दोस्तों अस्सी, माइनस छोटे वाला का लंबाई अस्सी और चौड़ाई दोस्तों साठ, है ना दोस्तों। ध्यान देंगे यहाँ क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ गुने अस्सी करेंगे तो आठ हज़ार हो जाएगा, माइनस आठ हज़ार है दोस्तों, और यहाँ आठ छक अड़तालीस। अब एक चीज़ ध्यान देंगे दोस्तों, जीरो में से जीरो जीरो है ना, ये जीरो में से आठ गया तो दो बचा दोस्तों, एक हासिल ले गया तो दस हो गया, दस में से आठ गया तो दो, ये बचा कितना सात, सात में से चार गया तो दोस्तों तीन। तो हम कह सकते हैं दोस्तों कि रास्ते का क्षेत्रफल कितना हो गया दोस्तों, बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर, बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर, जो देखिए ऑप्शन नंबर कौन दोस्तों है, ए है, है ना दोस्तों। समझे, अच्छा से समझे ना, तो ध्यान देंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठा नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है, है ना दोस्तों। ध्यान दीजिए क्या कर रहा है, यदि ए प्लस बी बराबर दस, बी प्लस सी बराबर बीस और सी प्लस ए बराबर तीस है तो A plus B plus C का मान ज्ञात करें। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये जो क्वेश्चन है आर्मी का पूछा हुआ है, जो Muzaffarpur में पिछले एग्जाम में पूछा था। दोस्तों कहना चाहूँगा कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि आर्मी का जितना बुक है हर बुक का हर चैप्टर का सॉल्यूशन इस दोस्तों चैनल पे आपके अपने चैनल Vijay Deewana MATHEMATICS पे मिलेगा, है ना दोस्तों। तो सोचते क्या है, सब्सक्राइब कीजिए, है ना। चलिए ध्यान देते हैं क्या कह रहा है, ए प्लस बी बराबर दस, ए प्लस बी बराबर दोस्तों दस दिया है, कह रहा है बी प्लस सी बराबर बीस, बी प्लस सी बराबर दोस्तों बीस दिया है। उसके बाद सी प्लस ए बराबर तीस, सी प्लस ए बराबर दोस्तों तीस दिया है, तो A plus B plus C का मान ज्ञात करें दोस्तों। ए ए कई गो, दो गो, बी बी दो गो, सी सी दो गो, तो दो कॉमन लेंगे तो A plus B plus C होगा दोस्तों। सबको जोड़ देंगे दोस्तों, बीस और तीस पचास और दस साठ, साठ हो गया दोस्तों। दो से काटेंगे तो तीस आएगा, यानी कह सकते हैं कि A plus B plus C बराबर दोस्तों कितना आया, तीस, जो ऑप्शन नंबर दोस्तों ए है। समझे दोस्तों, अच्छा से समझे ना, तो ध्यान देंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है दोस्तों, जो Muzaffarpur में पिछला आर्मी के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। क्या कह रहा है, अ स्थान पर कौन सा अंक आएगा अगर पंद्रह सौ का सैंतीस परसेंट माइनस एक हज़ार का zero point zero five percent बराबर अ है, यानी इसको हल करना है दोस्तों। तो लिख सकते हैं पंद्रह सौ का माने दोस्तों होता है गुना सैंतीस परसेंट माइनस एक हज़ार का माने दोस्तों गुना zero point zero five percent का मान ज्ञात करना है दोस्तों। परसेंट हटाइएगा तो बट्टा में सौ दोस्तों, तो एक जीरो से एक जीरो, यहाँ दोस्तों ध्यान देंगे परसेंट हटाएंगे तो बट्टा में सौ। और एक चीज़ और ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पॉइंट हटाएंगे तो एक आएगा, पॉइंट के बाद कई अंक है, एगो दो गो, तो दो गो जीरो, है ना दोस्तों। ध्यान देंगे एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कट गया, एक जीरो और कटेगा दोस्तों, यानी दस नीचे बच गया। यहाँ दोस्तों सैंतीस में गुना करेंगे पंद्रह से, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, हाथ में बचा दोस्तों दस, अपना दिया पैंतालीस और दस पचपन बटा दोस्तों दस।
माइनस, यहाँ दोस्तों ध्यान देंगे क्या है, पाँच बटा दोस्तों दस, बटा पर के जोड़ कर देंगे दोस्तों तो दस आया एलसीएम दोस्तों, तो पाँच सौ पचपन माइनस दोस्तों पाँच, तो हल करेंगे दोस्तों पाँच सौ पचपन से पाँच गया तो पाँच सौ पचास बटा दस, जीरो से जीरो कट गया, तो दोस्तों आंसर कितना आया पचपन। समझे दोस्तों, अच्छा से समझे ना, मस्त से समझे ना, तो ध्यान दीजिए ना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन और सब्सक्राइब कीजिए, कीजिए जल्दी कीजिए, सोचिए मत, है ना दोस्तों। चलिए ध्यान देते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आठ नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है दोस्तों। जो भी क्वेश्चन करवा रहे हैं सभी क्वेश्चन आर्मी का पूछा हुआ प्रश्न है जो Muzaffarpur में पूछा था दोस्तों। देखिए क्या कह रहा है दोस्तों, टू इंटू चौदह प्लस छः माइनस फाइव। एक चीज़ समझिए दोस्तों, पहले जोड़ का काम होता है तो जोड़ेंगे चौदह छः कितना हो जाएगा बीस माइनस पाँच। दोस्तों यहाँ पे कुछ नहीं तो क्या है गुना है दोस्तों, बीस में से पाँच गया था पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, आंसर क्या आया दोस्तों तीस, जो ऑप्शन नंबर दोस्तों सी है। समझे दोस्तों, अच्छा से समझे ना तो ध्यान दीजिए ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है दोस्तों। यह क्वेश्चन दोस्तों Muzaffarpur आर्मी के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए क्या करे दोस्तों, इकतालीस से अस्सी तक की सभी सम संख्या का योग क्या होगा दोस्तों। इकतालीस से कहाँ जा रहे हैं दोस्तों, अस्सी तक, है ना। ध्यान देंगे दोस्तों, तो इकतालीस तो सम नहीं है, तो क्या सम है बयालीस, इसके बाद दोस्तों चौवालीस, इसके बाद दोस्तों छियालीस। सम बोला यानी योगफल ज्ञात करना है सम वाला, तो बयालीस चौवालीस छियालीस, इसके बाद दोस्तों आएगा अड़तालीस। इसी तरह कितना तक जाना है दोस्तों अस्सी तक, ठीक है दोस्तों। सम का, केवल सम का योगफल ज्ञात करना है तो सम लिख लिए दोस्तों। योगफल का एक फॉर्मूला लिखाते हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्या होता है लास्ट प्लस फर्स्ट बटा two into last minus first बटा सी डी यानी कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस यानी दो पदों का अंतर प्लस वन। आप कहिएगा सर यहाँ ऐसे भी तो लिख सकते हैं फर्स्ट प्लस लास्ट, बतवा सेम है। हम के हाँ बतवा तो सेम है, लास्ट प्लस फर्स्ट इसलिए लिखाते हैं कि शुरू में लास्ट तो यहाँ भी लिखने में लास्ट प्रॉब्लम दिक्कत नहीं होगा, है ना दोस्तों। चलिए ध्यान दीजिएगा, लास्ट लास्ट कितना है अस्सी प्लस फर्स्ट कितना है दोस्तों बयालीस बट्टा टू। दोस्तों ध्यान देंगे लास्ट कितना है अस्सी, फर्स्ट कितना है दोस्तों बयालीस, कॉमन डिफरेंस सी डी दो पदों का अंतर कितना है दोस्तों दो, हमेशा देखिए दो है यहाँ पर दो प्लस वन। अब एक चीज़ ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ ध्यान दीजिएगा दोस्तों क्या कह रहा है दोस्तों, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों दो आठ चार बारह, एक सौ बाईस बटा टू गुने दोस्तों ध्यान देंगे ऊपर कितना हो जाएगा, घट जाएगा अस्सी में से बयालीस तो बच जाएगा अड़तीस बटा टू प्लस वन, है ना दोस्तों। चलिए दो से जब भाग देते हैं दोस्तों इसमें तो कितना है दोस्तों इकसठ गुने यहाँ दोस्तों दूसरे काटिएगा तो उन्नीस और उन्नीस एक कितना हो जाएगा बीस, बीस से गुना कर देंगे दोस्तों तब बा इकसठ गुने दो करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा एक सौ बाईस, है ना दोस्तों। दूसरे गुना के दो इक्यावन दो छः दूनी बारह, एक सौ बाईस आएगा जीरो बच गया, यानी बारह सौ बीस। कितना आंसर है दोस्तों बारह सौ बीस, यानी बयालीस चौवालीस छियालीस अड़तालीस को अस्सी तक जोड़ेंगे तो कितना पड़ेगा बारह सौ बीस। जो ध्यान देंगे जो ऑप्शन ऑप्शन नंबर आपका कितना है दोस्तों सी डी सॉरी डी है बारह सौ बीस। समझे दोस्तों, अच्छा है समझना तो ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए दोस्तों, आर्मी का एग्जाम का पूछा हुआ प्रश्न है Muzaffarpur का, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए पंद्रह के स्क्वायर पूछ दिया, कितना होता है दो सौ पच्चीस, जो ऑप्शन नंबर कितना बी, झकास सुंदर अति सुंदर, समझे अच्छा से, तो ध्यान दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है, एक से सौ तक की गिनती लिखने के क्रम में एक का प्रयोग कितने बार हुआ है। दोस्तों एक लिखेंगे, इसके बाद दो लिखाता है, तीन लिखाता है, ऐसे करते करते के दोस्तों निन्यानवे लिखाता है, उसके बाद सौ लिखाता है ना। तो एक से सौ तक लिखे हैं तो दोस्तों इसमें एक का प्रयोग कितना बार हुआ है, एक का प्रयोग कितना बार हुआ है, हाँ ये पूछ रहा है दोस्तों। तो याद रखिएगा एक का प्रयोग इक्कीस बार होता है। कितना बार होता है दोस्तों, इक्कीस बार होता है। और आपको प्रूफ करना है तो लिख कर देख सकते हैं दोस्तों। मैंने कहा कि एक से सौ तक में एक का प्रयोग इक्कीस बार होता है, तो आंसर दोस्तों हो गया कितना डी। अब एक चीज़ समझिए दोस्तों, अगर पूछता जीरो का प्रयोग तो ग्यारह बार होता है। एक से सौ तक की गिनती लिखने में एक का प्रयोग इक्कीस बार, जीरो का प्रयोग ग्यारह बार। दोस्तों बच क्या गया दोस्तों, दो तीन चार पाँच छः सात आठ दोस्तों नौ, यही ना बचा। इस सभी का प्रयोग बीस बार होता है। समझिए दोस्तों, इसी क्वेश्चन में हम पूरा आंसर दे दिया आपको, समझिएगा दोस्तों। एक से सौ तक की गिनती लिखने में एक का प्रयोग इक्कीस बार होता है, जीरो का प्रयोग ग्यारह बार होता है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ इतना बच गया, इस सभी का प्रयोग बीस बार होता है। समझे दोस्तों। अगर पूछ देता कि सात का प्रयोग कितना बार है तो बीस बार, तीन का प्रयोग तो बीस बार, एक का प्रयोग इक्कीस बार, जीरो का प्रयोग ग्यारह बार। समझे, अच्छा से समझे ना, तो ध्यान दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है, जो आर्मी के एग्जाम Muzaffarpur का पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए क्या कह रहा है, एक वर्गाकार खेत की प्रत्येक भुजा दस मीटर नापा गया तब खेत का परिमाप, वर्ग का दोस्तों वर्ग का परिमाप, वर्ग का परिमाप पूछ रहा है, जो होता है फोर ए, फोर ए मतलब तो ए माने भुजा होता है दोस्तों, तो चार गुने ए का मान कितना दिया है दोस्तों दस, तो दोस्तों आ गया चालीस, चालीस मीटर, यानी वर्ग का परिमाप दोस्तों कितना हो गया चालीस मीटर, जो ऑप्शन नंबर कितना है दोस्तों ए। समझे दोस्तों, अच्छा है समझे ना, ध्यान दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है। देखिए क्या कर रहा है दोस्तों, एक वृत्त की परिधि अट्ठासी मीटर है तो उसकी त्रिज्या ज्ञात करें। दोस्तों क्या दिया है, परिमिति कितना है अट्ठासी मीटर, तब दोस्तों वृत्त का परिधि क्या होता है दोस्तों, परिमिति परिधि एक ही होता है, टू पाई आर होता है, टू पाई आर, लेकिन दिया कितना है दोस्तों अट्ठासी। दोस्तों दो से काटेंगे तो हो जाएगा चौवालीस। दोस्तों पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात, पाई का मान दोस्तों बाईस बटा सात होता है, गुने आर बराबर दोस्तों चौवालीस, बाईस से काटेंगे बाईस दूनी चौवालीस, सात से गुना होगा त्रिज्या दोस्तों, तो आर बराबर कितना होगा सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह यानी चौदह मीटर। कितना मीटर दोस्तों चौदह मीटर, जो ऑप्शन नंबर दोस्तों सी है। समझे दोस्तों, अच्छा से समझे ना, तो ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मजेदार क्वेश्चन है। क्या कर रहा है दोस्तों, इक्यासी अनुपात आठ सौ दस का अनुपात ज्ञात कीजिए। बहुत सिंपल क्वेश्चन दोस्तों, पिछला बार जो एग्जाम हुआ था Muzaffarpur में आर्मी का, उसमें पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए दोस्तों इक्यासी अनुपात आठ सौ दस दोस्तों, तो इक्यासी से कटेगा कै बार में, दस बार में, इधर एक, यानी एक अनुपात दस, जो ऑप्शन नंबर दोस्तों कितना हो गया सी। समझे, अच्छा से समझे ना दोस्तों, तो ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए दोस्तों, बहुत मस्त शानदार और मजेदार क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों क्या कह रहा है दोस्तों, नौ बारह अठारह का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा। दोस्तों जो भी लघुत्तम होता है दी गई संख्या से विभाजित होती है, समझिए। एलसीएम किसी भी संख्या, दी गई संख्या का अगर आप एलसीएम निकालते हैं तो दोस्तों वह एलसीएम सभी संख्या से विभाजित होगी। देखिए दोस्तों नौ से तीस कट रहा है नहीं, तो ये एलसीएम नहीं होगा, ये कट रहा है नहीं, ये भी चौबीस में नहीं कट रहा है, यानी छत्तीस कट रहा है, सबसे कट रहा है, आंसर हो गया छत्तीस। समझे नहीं समझे तो अपन एगो देहाती कंसेप्ट, घरेलू कंसेप्ट तो पढ़ते हैं, बच्चा में नवराते थे, है ना दोस्तों। तीन से तीन तिया नौ, चार तिया बारह और छः त्रिक अठारह, तीन से तीन इकाई तीन, चार इकाई चार और दोस्तों तीन दूनी छः, दो से लगाइए दोस्तों एक, दो इकाई दो और एक, दोस्तों गुना कर देंगे तीन गुने तीन गुने दो गुने दो, तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस। समझे दोस्तों, अच्छा से समझे ना। तो कहना चाहूँगा अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, क्योंकि जो भी क्वेश्चन डाले सर्वप्रथम आपके पास पहुँचे। और आर्मी का जितना बुक है सभी बुक का सॉल्व कराया जाएगा आपके अपने YouTube channel Vijay Deewana mathematics पे, है ना दोस्तों। आज दोस्तों जो भी पिछले एग्जाम में पंद्रह क्वेश्चन पूछा था मैथ के बता दिए। नेक्स्ट क्लास में दोस्तों रीजनिंग बताएंगे, जीके जीएस बताएंगे और इसी तरह जितना आर्मी का बुक है सब बुक का सॉल्व करवा देंगे, है ना दोस्तों। चलिए आज यहीं तक, ओके बाय, जय हिंद।